नमस्कार, ulta chasma uc पर कहानियों की सीरीज में आज बात उस नेता की जिसे पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट ही नहीं था, जो इंजीनियर बनना चाहता था। खेलने में मन ज्यादा लगता था, लेकिन परिवार पर एक ऐसा संकट आया कि झारखंड के सबसे बड़े नेता और दिशोम गुरु शिबू सोरेन के बेटे हेमंत को सियासत में आना ही पड़ा।
हमने ये संकल्प लिया है और इन्होंने उस विषय को हमारे समक्ष रखा है कि हमें और महिलाओं को मजबूत करना है।
10 अगस्त 1975 को झारखंड के रामगढ़ में नेमरा गांव में शिबू सोरेन की पत्नी रूपी सोरेन ने बेटे को जन्म दिया। नाम रखा हेमंत। पटना से शुरुआती पढ़ाई और फिर रांची में बीआईटी मेसरा में इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया। इधर पिता शिबू सोरेन और बड़े भाई दुर्गा सोरेन पार्टी को आगे बढ़ा रहे थे। जब चुनाव होते तो हेमंत युवाओं और छात्रों के बीच जेएमएम का प्रचार करते। 2005 में पिता शिबू सोरेन के आदेश पर हेमंत दुमका से चुनाव लड़े, लेकिन हार गए। इस हार से हेमंत को फर्क नहीं पड़ा क्योंकि वो राजनीति में आना नहीं चाहते थे। 21 मई 2009 को बड़े भाई दुर्गा सोरेन की अचानक मौत हो गई। परिवार सदमे में था। शिबू सोरेन बीमार रहने लगे। ना चाहते हुए भी हेमंत को पार्टी को संभालना पड़ा। इसी साल हेमंत झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष बने। इसके बाद 4 जनवरी 2010 को झारखंड में चुनाव हुए। हेमंत हारी हुई सीट दुमका से दोबारा चुनाव लड़े और इस बार हेमंत की जीत हुई। भारतीय जनता पार्टी और जेएमएम ने मिलकर सरकार बनाई और हेमंत ने डिप्टी सीएम की कुर्सी संभाली। लेकिन 2 साल बाद ही यह सरकार गिर गई और राज्य में राष्ट्रपति शासन लग गया। 13 जुलाई 2013 को हेमंत ने कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल यानी राजद के समर्थन से फिर सरकार बनाई और हेमंत झारखंड के पांचवें और सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बने। उस वक्त उनकी उम्र महज 38 साल थी। हेमंत दिसंबर 2014 तक मुख्यमंत्री पद पर रहे, लेकिन 2014 के चुनावों में भाजपा ने सत्ता हासिल की और हेमंत नेता विपक्ष बने। लगातार संघर्ष करते रहे। 2019 के चुनावों में हेमंत की पार्टी जेएमएम ने अकेले 30 सीटें हासिल कर ली। हेमंत ने महागठबंधन के साथ सरकार बनाई और झारखंड के 11वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। हेमंत पर साल 2022 में पत्थर खनन पट्टा आवंटित करने का आरोप लगा। क्योंकि उस वक्त हेमंत राज्य के खनन विभाग के प्रमुख थे, इसलिए चुनाव आयोग ने 25 अगस्त 2022 को जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 के तहत विधायक के रूप में अयोग्य घोषित करने की सिफारिश की।
ईडी ने इस मामले पर हेमंत से पूछताछ की। कई बार के पूछताछ के बाद हेमंत को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया। हेमंत ने गिरफ्तारी से पहले सीएम पद से इस्तीफा दे दिया। तब उनकी जगह पार्टी के भरोसेमंद नेता चंपई सोरेन मुख्यमंत्री बने। हेमंत ने इस गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। करीब पांच महीने बाद उन पर कोई आरोप सिद्ध नहीं हुआ और वो जेल से बाहर आ गए। जेल से बाहर आने के बाद हेमंत ने दोबारा मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और अब वो 2024 के विधानसभा चुनावों में अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ मिलकर प्रचार में जुटे हैं। दोस्तों, विरासत में मिली सियासत को संभालना हर किसी के बस की बात नहीं होती, लेकिन हेमंत सोरेन ने झारखंड की राजनीति में अपना लोहा अच्छे अच्छों को मनवा दिया। हेमंत अपना पहला चुनाव भले ही हार गए हों, लेकिन उन्होंने कभी पीछे पलट के नहीं देखा। एक बार जो पिता की विरासत संभालने राजनीति में आए तो अपने पिता के नाम को कभी खराब नहीं होने दिया। इस कहानी में मेरे साथ बस इतना ही। आप देखते रहिए ulta chasma uc और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नमस्कार।